Birds are great travellers. Birds जो होते हैं, पक्षी जो होते हैं, बहुत ग्रेट ट्रैवलर्स होते हैं, बहुत जल्द जल्द बहुत स्पीड वो जा सकते हैं। Birds living in very cold places move to warm places in winter. देखो, birds live in very cold places move to warmer places in winter. देखो, ज-, जिस जगह पर वो रहते हैं वहाँ पर अगर बहुत ठंड जगह होगा, बहुत कोल्ड प्लेसेस होगा, तो वो एक गर्मी जगह पर चले जाते हैं। कौन से सीज़न में? विंटर सीज़न में वो दूसरे जगह को चले जाते हैं। Birds living in very cold places move to warmer places in winters. Winter season में, अ, ठंडे के जगह को छोड़कर वो वार्म जगह मतलब गर्मी जगह को चले जाते हैं। When the winter are over they move to their native places. तो फिर से विंटर सीजन जाने के बाद वो फिर से वो नेटिव प्लेसेस मतलब वो जहाँ पर रहते थे वहाँ पर चले आते हैं। नेटिव मतलब क्या है? जिस जगह पर हम बर्थ होते हैं उसको नेटिव बोला जाता है, जो जन्मभूमि जो बोलते हैं तो नेटिव बोला जाता है, नेटिव प्लेस मतलब। तो वो फिर से जब विंटर सीजन ख़त्म हो जाता है तो फिर से उस प्लेस में वो चले आते हैं। इस periodic mass movement of birds from one places to another place called migration. तो, अम, जो बार्ड्स जो एक जगह से दूसरे जगह को जो मूवमेंट किए वो दोनों जो एक जगह को छोड़कर दूसरे जगह को आते हैं फिर से उस जगह को आते हैं, ये मूवमेंट को क्या बोला जाता है? माइग्रेशन। ये बार्ड्स के माइग्रेशन मूवमेंट्स बोला जाता है। तो बच्चों ये जो चैप्टर है ख़त्म हुआ आज, तो सारा ठीक से समझ आया ना? देखो पहले यहाँ पर ओरल क्वेश्चन कुछ दिया गया है। What do birds use their beaks for? Birds जो होते हैं अपने बीक्स को कैसे यूज़ करते हैं? अपने बार्ड्स को क्या करने के लिए यूज़ कर, अपने बार्ड्स जो होते हैं अपने बीक्स को क्या करने के लिए यूज़ करते हैं? वो अपने बीक्स को खाना खाने में और फूड को खोजने में और अपने नेस्ट को बनाने में, ये सब काम करने में अपने बीक्स को यूज़ करते हैं। Number two, what type of claws do eagles have? Eagles में कैसा वाला क्लॉस होता है? देखो, eagles have sharp claws with curved nails called talons to kill their prey and tear flesh. उसका कैसा वाला क्लॉस रहता है बोल रहे हैं तो eagles have sharp claws with curve nails. उसका नेल्स जो होता है बहुत कर्व होता है, मतलब पूरा कर्व होता है, ऐसे राउंड हाफ सर्किल जैसे रहता है और बहुत शार्प होता है। Number three, what is migration? Migration क्या है? तुम्हें लिखना है, क्या लिखना है? The periodic, the periodic mass movements of birds from one place to another is called migration. देखो क्या लिखना है, the periodic mass movement of birds from other place to another is called migration. देखो यहाँ पर कितना न्यू वर्ड्स है। नंबर वन, नेस्ट। नेस्ट किसे कहते हैं? हाउस ऑफ अ बाल, बार्ड्स के घर को नेस्ट बोला जाता है। Number two, web to make. Web क्या है? To make something by crossing thread over and under each other. तो ये सारा तुम्हें याद रखना है, ये सारा न्यू वर्ड्स खुद पढ़ना है और ये सब याद रखना है। एंड क्विक रिकल भी तुम्हें पढ़ना है। ये सारा बुक का एक एक समरी दिया गया है, ये क्विक रिकल पर तुम्हें खुद पढ़ना है।